तहजद की नमाज इंसान की जिंदगी चेंज कर देती है Do you believe in this fact? I hope you do Hey hi hello, namaste ji, satsri akal Assalamualaikum, मैंने धी शर्मा इंडिया से और ये एक motivational video है उन सभी लोगों के लिए जो अपनी life में नमाज पर अमल करना चाहते हैं मैंने ये पहले भी सुना हुआ है कि तहजद की जो नमाज होती है वो बहुत ज्यादा कराम आती होती है और आपकी सारी wishes पूरी होती है अब जिंदगी बदलने की बात हो रही है तो ख्वाहिशे तो पूरी होंगी ही Being a Hindu मेरे लिए भी motivational है सुनना कि एक दूसरे religion के अंदर किस तरीकी से prayer होती है या क्या उस prayer के benefits होते है ऐसे videos देखने सुनने से बहुती ज्यादा positive vibes create होती है और दिल के अंदर एक उमंग उठती है explore this religion as much as you can क्योंकि life is short, it is temporary, nothing is permanent over here हम बच्चपन से देख रहे हैं कि sceneries हमारे सामने से निकलती ही जा रही है ना एक phase आया वो खतम हुआ, दूसरा phase आ गया कोई अच्छा है, कोई बुरा है Unstoppable cycle of life के अंदर अगर हम meditate करके नमाज पढ़के जिन्दगी की सचाई, काइनात की सचाई समझ सके तो बहुत बढ़िया है अगर रास्ते बंद नजर आ रही है और खदम तहजुद के तरफ जा रही है तो जान लो, तुम्हारे रब ने तमें तहजुद के लिए चुनी लिया है वो महज इसलिए तुम्हारी निगाहों से रास्तों को ओजल कर देता है ताके तुम उसे मनाने तहजुद तक जाओ वो चाहता है, मेरा बंदा रात की खामोशी में मुझसे हम कलाम हो और मैं सुकून से रात की खामोशी में अपने बंदे को सुन्ज़ख को फौरां तुम्हारे सुन लेता, तो क्या तुम तहजुद का मज़ा चख पाते है उसकी मुखबत की लज़द, खबूलियत की एहमेत जान पाते है तहजुद का सजदा हर किसी को नसीब नहीं होता तहजुद लाडली यबादत है और अल्ला के लारलो को ही नसीब होती है तहजुद में मांगी विवी दौा रद हो जाए ये तो सरसर नामुम्किन बात है तुम उसे मनाने के लिए अपने नीन खुरवान करो और वो ना माने, ये तो नामुम्किन सी बात है तहजुद की नमाज, अल्ला ने बना ही कबूलियत के लिए है अगर कोई दौा तुमें तहजुद तक ले गई है तो जान लो, तुम्हारी दौाउट की कबूलियत हो चुकी है जो दौा तुम तहजुद में मांग रही होना हकीकत में तो वो दुआ कब की कबूल हो चुकी है वो देर फक्त इसलिए कर रहा है ताके तुम्हारा उससे दुआ का रिस्ता बरकरार रह सकी